हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। हमने जो 6.3 एक्सरसाइज है मैथ्स के प्रीवियस लेक्चर में एटीन क्वेश्चन तक कर लिया था, तो इस वीडियो में हम 19 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और यहाँ से आप कॉन्सेप्ट बिल्ड करने की कोशिश आपने कर ली है पहले भी, मैं मानता हूँ, कोशिश करना, क्योंकि जिस तरीके से मैं बताऊंगा अगर आपने वो पैटर्न समझ लिया तो आपकी जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन हैं, इस पर केस बेस्ड क्वेश्चन भी बन सकता है, आप पेपर में ईजिली कर पाओगे। ठीक है, तो, तो पहला तरीका तो आपको थोड़ा याद होगा ना, क्या था कि एक बार डिफरेंशिएशन करना है, फिर इसको जीरो करके वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है, फिर डबल डेरिवेटिव और उसके बाद आपको जो भी वेरिएबल है वो मिल जाता है। ऐसी लॉजिक है, वही हमें लॉजिक अपनाना है। अब यहां से आपको एक और चीज सीखने को मिलने वाली है, देखना। पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या बोला है। So that rectangle, so that the rectangle inscribed in a fixed circle. अब इसका क्या मीनिंग होता है, जैसे फिक्स सर्कल, सर्कल बना लिया मैंने एक, और सर्कल के अंदर एक रेक्टेंगल बनाना है। जैसे ये ए बी सी डी हमने एक रेक्टेंगल ले लिया, ए बी सी डी, ये एक रेक्टेंगल ले लिया। अब लिखा है so that rectangle inscribed in a given fixed circle square has maximum area. अब डाउट ये आता है सर हमें रेक्टेंगल लेना है या स्क्वायर लेना है, <laughs> लैंग्वेज कई बार कंफ्यूज करती है। आपसे आपका ये समझना है इस क्वेश्चन को कि सर्कल के अंदर अभी तो रेक्टेंगल है, लेकिन अगर आप एरिया को मैक्सिमम करोगे, एरिया को मैक्सिमम करोगे तो उस वो एरिया मैक्सिमम तभी होगा जब ये एक स्क्वायर होगा, यानी लेंथ और ब्रेड्थ दोनों इक्वल होंगे तो वो स्क्वायर प्रूफ हो जाएगा और एरिया मैक्सिमम होगा। यानी आपको इसको एरिया को मैक्सिमम भी करना होगा, और जब ये एरिया मैक्सिमम आ रहा होगा ना उस टाइम लेंथ और ब्रेड्थ इक्वल आ रही होगी। क्लियर हो गया? ये इस तरीके से अप्रोच करना है। तो ठीक है, अब इसमें और तो कुछ दे नहीं रखा है, तो मैंने लेंथ जो है ना रेक्टेंगल की टू एक्स ले ली और ब्रेड्थ को टू वाई ले लिया। तो आप बताओ अभी एरिया क्या होगा? एरिया होता है एल इंटू बी, तो एल हमारा टू एक्स, बी हमारा टू वाई। इधर लिख लेता हूं, एरिया जो है क्या वो two x into two y से क्या फोर एक्स वाई आ जाएगा? आप बोलोगे हाँ। अब आपको करना होता है डिफ्रेंशिएट, आपको करना होता है डिफ्रेंशिएट। अब डिफ्रेंशिएट करने से पहले आपको इसको एक सिंगल वेरिएबल में, वन वेरिएबल में कन्वर्ट करना है। क्या करना है? वन वेरिएबल में कन्वर्ट करना है। कैसे करें? डायरेक्ट तो कुछ दे नहीं रखा है, तो खुद से ही थोड़ा ट्राई करना है। कैसे? सर्किल का कहीं सेंटर यहां होगा, मान लेते हैं ये ओ है, इसको यहां ज्वाइन कर दिया और यहां एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया।
आपने नाइन्थ क्लास में एक प्रॉपर्टी पढ़ते हैं कि सर्किल में किसी भी कॉर्ड पे अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो तो ये जो कॉर्ड है वो बाइसेक्ट हो जाती है, तो ये एक्स हो जाएगा। सिमिलर अगर यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो ये वाई आएगा। जैसे अगर मैं करके दिखा दूं, जैसे यहाँ पे अगर इसको ड्रॉ करा तो यहाँ 90, तो ये टू वाई है तो ये वाई होगा, तो इधर वाई है तो इधर ऑटोमेटिक वाई हो जाएगा, ठीक है। और इस सर्किल की रेडियस को आपने आर मान लिया, ठीक है। इतना काम कर लिया, क्या आपको इतना समझ में आया? मैंने क्या क्या करा फिर से बता देता हूं। हमारी जो लेंथ थी वो टू एक्स थी, परपेंडिकुलर ड्रॉ करा तो ये यहां से लेके यहां तक एक्स आ गया, यहां से यहां तक वाई आया, क्योंकि ये टू वाई था तो यहां वाई है तो यहां भी वाई होगा। रेडियस को आर लिखा है, आर मान लिया हमने। अच्छा, इसमें गिवन फिक्स सर्किल का क्या मतलब है फिर? फिक्स सर्किल का मतलब ये है कि सर्किल की रेडियस जो है वो कांस्टेंट है, फिक्स्ड है, गिवन है आपको, मतलब ये चीज गिवन में आ गई, गिवन फिक्स सर्किल। देखो लिखा भी है, इस लैंग्वेज की बहुत मीनिंग और आने वाले क्वेश्चन में इसी का रोल है। क्या ये जो गिवन लिखा है ना, गिवन फिक्स्ड सर्किल, तो आपको कभी भी किसी भी क्वेश्चन में कुछ गिवन है उसको आपको के मानना है। क्या मानना है? के। के मतलब यहां पे कांस्टेंट नंबर। मैं के क्यों मान रहा हूं? इसलिए जब डिफरेंशिएशन करोगे तो जैसे फॉर एग्जांपल आपको डिफरेंशिएशन करना है, डिफरेंशिएशन करना है के एक्स स्क्वायर का, तो आप कंफ्यूज नहीं होगे कि यार इसका डिफरेंशिएशन कैसे करें। आपको पता है के मतलब कांस्टेंट बाहर आ जाएगा और एक्स स्क्वायर का डिफरेंस कर दोगे। जैसे यहां पे अगर लिखा है given fixed circle, fixed circle का मतलब इसका रेडियस जो है वो गिवन है, ठीक है। तो जो गिवन होता है उसको आपको के मानना है, यानी are is equal to के लिख लेना है। मैं एक ही तरीके से बताऊंगा, सारे क्वेश्चन इसी से कर दूंगा। अब सोचो अगर हम इसमें पाइथागोरस लगाएं, इसको भी इधर ही छोड़ देते हैं फर्स्ट कंडीशन, और यहां पे पाइथागोरस लगाएं, यानी कि x square plus y square equal to r square, भाई रेडियस क्या है, आर है, तो इस ट्राइंगल में पाइथागोरस लगाओगे तो x square plus y square equal to r square Pythagoras से, ठीक है। तो आर जो है वो आपको के लेना है, जो चीज गिवन हो ना उसको के मानना है। तो यानी हमारा x square plus y square क्या आ जाएगा, और मैंने ये बता दिया कि हमें के लिखना क्यों है। आप के नहीं लिखते, फॉर एग्जाम्पल आपने के नहीं लिखा, समझना क्या दिक्कत आ जाएगी, तो ये आर के टर्म्स में आएगा। अभी मैं चलो वाई निकाल लेते हैं, फिर बात कर लेते हैं आगे, फिर आप बात बाद में करते हैं। चलो वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा, k square minus x square, y के लिए क्या आ जाएगी, square root of k square minus x square. अब इस वाई को यहां फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दो, तो फोर एक्स वाई, तो फोर एक्स वाई के लिए कितनी है, root k square minus x square. अब बात कर लेते हैं इस पे जो मैं बता रहा हूं। अगर मैं के को के मतलब आर को अगर के नहीं लिखता और यहां आर लिखा होता तो हो सकता बच्चे डिफरेंशिएशन करते टाइम गलती कर देते, सोचते ये आर है, आर का डिफरेंशिएशन, मैंने देखा है कई बार, अगर यहां आर होता ना तो आर स्क्वायर का डिफरेंशिएशन पता क्या है, जीरो कर, जीरो कर देते, या आर स्क्वायर को चलो टू आर कर देंगे, समझ रहे हो? तो आपको ये कंफ्यूजन ना हो तो इसलिए के लेते हैं। और आने वाले क्वेश्चन जितने भी होंगे जिनमें ऐसा होगा, और ज्यादातर ऐसी क्वेश्चंस हैं, आपको के लेना है। जो भी चीज गिवन होगी, एक रूल बना लो। क्या रूल बना लो? जो चीज आपको गिवन होगी अगर वो नहीं दे रखी है, ये तो बोल देता कि रेडियस इसकी थ्री है, ये तो क्वेश्चन में बोल देता कि रेडियस इसकी थ्री है तो ठीक था, अगर नहीं बोला है तो कोई बात नहीं, हमें अगर गिवन है तो हम उसको के मानेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो फाइनली क्या हमारा, अब देखो आप इससे अच्छा फायदा ये भी है, यहाँ पे कितने वेरिएबल हैं, फोर कांस्टेंट है, एक्स वेरिएबल है, के कांस्टेंट है, एक्स वेरिएबल, एक ही तो वेरिएबल है और एक ही चाहिए होता है, तो ये फायदा होता है के लेने से, ठीक है। चलो अच्छा, अब इतना आ गया, बहुत बढ़िया बात है। अब हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंशिएशन करते हैं। बिल्कुल हम यहां पे भी डिफरेंशिएशन करेंगे, लेकिन अगर आपको जिसको मैक्सिमा मिनिमा करना है उसके फॉर्मूले में स्क्वायर रूट आ जाए, या आपके पास चॉइस है, कंपलसरी नहीं है, आप चाहो तो इसी स्टेप पे डिफरेंशिएशन कर लो प्रोडक्ट रूल से, ठीक है, या फिर अगर रूट आ गया है तो पहले स्क्वायर बोथ साइड कर लो। क्या कर लो, अगर स्क्वायर रूट आ गया है तो पहले स्क्वायर बोथ साइड कर लो, जिससे रूट हट जाए, हमारी कैलकुलेशन कम हो जाए। तो हमने ए स्क्वायर कर लिया, तो फोर एक्स सॉरी स्क्वायर करा तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, और ये रूट हट गया, यानी k square minus x square. और ये ए स्क्वायर को एक नया वेरिएबल कुछ नाम दे दो जेड, तो इतना फाइनली हमारा जेड आ गया। अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर पहले तो हम एरिया को मैक्सिमम कर रहे थे, अब तो ये जेड आ गया। देखो जेड अल्टीमेट है क्या, वो एरिया पे ही तो डिपेंडेंट है ए स्क्वायर। अगर जेड मैक्सिमम आ गया तो ऑटोमेटिक ए भी तो मैक्सिमम होगा, समझ रहे हो? तो हम जेड ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, ठीक है। कुछ दो तीन माइंड में भी डाउट्स आ रहे होंगे, मुझे पता है, क्योंकि इतने सालों से मैं पढ़ा रहा हूँ, मुझे पता है कि क्या डाउट्स आते हैं, अभी आ रहे होंगे, लेकिन हम पहले डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, फिर मैं आपके वो दो डाउट जो भी हैं वो क्लियर करता हूँ, ठीक है। चलो एक वो, क्योंकि डिफ्रेंशिएशन बाद ही क्लियर होंगे, इसलिए मैं पहले चाह रहा हूँ डिफ्रेंशिएट कर लो, पहले देख लो इस वीडियो को और उसके बाद नोट करना, ठीक है। चलो अब डिफ्रेंशिएट करें तो d z by d x, sixteen constant term में बाहर आ गया, एक्स स्क्वायर इनमें लगा दो product rule, x square differentiation of k square minus x square, फिर k square minus x square, differentiation of x square, differentiation of x square, यही तो आएगा। तो d z by d x कितना आएगा यहां से, देखो d z by d x sixteen तो बाहर है, एक्स स्क्वायर के स्क्वायर का जीरो हो जाएगा, इसलिए बोल रहा था के लिखना है, माइनस एक्स स्क्वायर का minus two x plus k square minus x square और एक्स स्क्वायर का यहाँ पे टू एक्स। अब टू एक्स मिल रहा है कॉमन, देखो यहाँ भी टू एक्स है और यहाँ भी टू एक्स है, तो सिक्सटीन और ये टू एक्स कॉमन मिल गया, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस एक्स स्क्वायर और ये k square minus x square, तो थर्टी टू एक्स हो गया और ये आ गया के स्क्वायर माइनस का टू एक्स स्क्वायर, ये आ गया d z by d x, और इसको हम ब्रैकेट में कर देते हैं। आपको पता है फर्स्ट ऑर्डर को मैं ब्रैकेट में हमेशा करता हूं। फिर इसको जीरो करेंगे और यहां से एक्स निकालेंगे, या देख लेंगे क्या निकालना है। तो फिलहाल थर्टी टू एक्स को अगर जीरो करोगे या एक्स को जीरो करोगे तो एक्स तो जीरो आएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर एक्स जीरो होगा तो एक्स को जीरो पुट करने पे एरिया कभी भी मैक्सिमम नहीं हो सकता, रिजेक्ट हो गया। अब एक टर्म हमारा है k square minus two x square, तो two x square equal to k square, तो x square equal to k square by two, square root करेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी के अपॉन रूट टू। चलो एक्स तो मिल गया। अब फटाफट इसका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी कर लेते हैं। इसको मैं इरेज कर देता हूं, इधर अब कोई काम नहीं, इतना नोट कर लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेके रखो इतना कि बाद में नोट करना है तो। तो अब जैसे मेरे पास, अब मैं इसका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव करने जा रहा हूं, तो d z by d x मेरा आया है थर्टी टू एक्स ब्रैकेट में k square minus two x square. अच्छा, यहां पे कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि के स्क्वायर की वैल्यू पुट करने से आसान हो रहा होगा, तो दोनों रिजल्ट निकाल के रखो, मतलब k square two x square है और एक्स की जरूरत पड़े तो ये रख देना के बाई रूट टू, दोनों मतलब रिलेट करके रखो। हो सकता है कभी-कभी क्या होता है ना, के को पुट करना ज्यादा आसान होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि के कितना है और एक्स कितना है, ठीक है। चलो अब यहां से डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो d square z upon d x square, thirty two बाहर आ जाएगा, ब्रैकेट लगा लो, इसमें और इसमें लगा दो प्रोडक्ट रूल, क्या लगा दो, एक्स और इसमें लगाओ प्रोडक्ट रूल। अब मैं थोड़ा डायरेक्ट करूंगा, एक्स बाहर, इसका डिफरेंशिएशन करूंगा तो माइनस एक्स स्क्वायर का टू एक्स है तो माइनस फोर एक्स आएगा, फिर ये बाहर आएगा और एक्स का डिफरेंशिएशन वन, ठीक है। तो कितना आ गया थर्टी टू माइनस का four x square plus k square minus का टू एक्स स्क्वायर, तो ये आ गया thirty two minus four minus two यानी माइनस का six x square k square. अब देखो एक्स पुट कर, एक्स स्क्वायर पुट कर सकते हो, कर दो, देखो मैंने कहा कुछ भी पुट कर लो, चाहो तो के स्क्वायर पुट कर लो सीधा सीधा टू एक्स स्क्वायर, या चाहो तो एक्स स्क्वायर पुट कर लो के स्क्वायर बाई टू, तुम्हारी मर्जी है। चलो एक्स स्क्वायर पुट कर लेते हैं, लेकिन दोनों में किसी को भी रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो क्या है, के स्क्वायर बाई टू है, तो ये थ्री टाइम्स कटेगा, तो माइनस का three k square plus k square minus two k square, तो thirty two into minus two k square. तो क्या ये नेगेटिव रिजल्ट आएगा, क्या ये नेगेटिव रिजल्ट आएगा बताओ। इसको मैं ले लेता हूं इसमें, अब आपको दिखाई देगा। अब आप बताओ कि ये जो 32, ये जो आया है हमारा रिजल्ट 32 माइनस टू यानी माइनस सिक्सटी फोर के स्क्वायर। आपको मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस में बहुत अच्छे से सिखाया है कि अग, जो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव करते हो उससे सिर्फ इतना पर्पज होता है कि हमें ये देख के समझ में आ जाए कि ये नेगेटिव रिजल्ट है या पॉजिटिव। आप बताओ ये कैसा रिजल्ट है, 64 पॉजिटिव नंबर है, किसी नंबर का स्क्वायर पॉजिटिव होगा तो क्या ये नेगेटिव आएगा, क्या, क्या ये नेगेटिव आएगा? ठीक है, क्या ये नेगेटिव आएगा? अरे ये क्या ऊपर इधर लिख, अच्छा नेगेटिव आएगा, यानी मैं क्या हो रहा है कुछ, तो क्या ये, एक मिनट, तो ये नेगेटिव आएगा तो क्या मैक्सिमा हो जाएगा? आप कहोगे हाँ सर हो जाएगा मैक्सिमा, नेगेटिव आने पे मैक्सिमा आ गया। अच्छा आपने किसको मैक्सिमा कर दिया, जेड को करा ना, और जेड किस पे डिपेंड है, ए पे, यानी एरिया भी मैक्सिमम हो गया, यानी हमारा एरिया जो है मैक्सिमम प्रूफ हो चुका है। अब आपको जो डाउट आ रहे थे पहले, अब मैं क्लियर करता हूं कि सर हमने एरिया को जेड मान लिया तो कोई दिक्कत तो नहीं है, क्योंकि हमें तो एरिया को मैक्सिमम करना था। देखो आप जो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव करते हो या सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव करते हो, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव सिर्फ आपको यह बताता है कि रिजल्ट मैक्सिमम है या मिनिमम है, समझ रहे हो। अब फंक्शन तुम्हारे लिए ये है, ठीक है, तुमने इसको मैक्सिमम मिनिमम बता दिया, अल्टीमेट इसके थ्रू तुमने ए के बारे में बता दिया, काम खत्म, ठीक है। तो तुम चाहे इसको ए स्क्वायर मानो चाहे ए क्यूब मानो, कोई दिक्कत नहीं है, पहली चीज, ठीक है। उसको नया वेरिएबल लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो ये डाउट आपके माइंड में जो आ रहा था मैंने क्लियर कर दिया कि आप ले सकते हो, क्योंकि आप अल्टीमेट सिर्फ इसमें इसके थ्रू सिर्फ मैक्सिमम मिनिमम बताते हो, ठीक है। अच्छा एक काम तो हमने कर दिया कि एरिया मैक्सिमम है, अब एक काम और अच्छा है क्या, स्क्वायर हैज मैक्सिमम एरिया, यानी कि आपको कहीं ना कहीं एक्स और वाई बराबर करना होगा। भाई एक्स और वाई बराबर होगा तो टू एक्स और टू वाई भी बराबर होगा, तो L into L equal to B आ जाएगा। तो देख लेते हैं, तो अभी हमारे पास एक्स जो है वो के बाई रूट टू है, एक्स कितना है के अपॉन रूट टू है, तो वाई निकाल लेते हैं। वाई हमारा कितना था, वाई ये था, वाई हमारा है, ठीक है, वाई हमारा क्या है square root of k square minus x square. Y हमारे पास क्या है square root of k square minus x square, तो y equal to square root of k square minus, इसका स्क्वायर करोगे तो क्या वो के स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, एक्स को पुट कर दो तो टू एलसीएम लिया तो टू के स्क्वायर माइनस के स्क्वायर, तो के स्क्वायर बाई टू आएगा, यानी ये वाई कितना आ गया, वाई आ गया के अपॉन रूट टू, तो एक्स भी आ गया।
y भी आ गया। और अगर x बराबर y है तो चलो रेक्टेंगल में हमने लेंथ को 2x लिया है, 2y लिया है, तो इस रिजल्ट से पता लग गया x बराबर y है, तो डबल करोगे तो 2x बराबर 2y भी हो जाएगा, यानी L बराबर b आ गया, तो इट इज अ स्क्वायर, लिख देना लास्ट में इट इज अ स्क्वायर, यानी इसका मतलब ये, यानी स्क्वायर तब बनेगा जब एरिया मैक्सिमम होगा, ठीक है। देखो लिंक हो रहा है ना कि जब x की ये वैल्यू तुमने ली तो तुम्हारा एरिया मैक्सिमम आया, और एरिया मैक्सिमम आया तो तुमने चेक करा x बराबर y आ गया, और x बराबर y का मतलब है L बराबर b आ गया, क्योंकि अगर L ये है और ये b है तो इक्वल हो गया, तो इसका मतलब क्या है, ये एक स्क्वायर है, हो गया पूरा प्रूफ। समझ में आया? ठीक है। अच्छा, एक काम आप और कर सकते हो कि अगर आपको इतनी कैलकुलेशन से बचना है, मैं सेकंड मेथड बता रहा हूं और जो काफी क्वेश्चन में लगाया जाएगा, क्या ठीक ना, इतना ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया, अब इसमें कुछ करना नहीं है। मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं। देखो हमारे पास एक रिलेशन था y square equal to k square minus x square. अगर मैं के स्क्वायर की वैल्यू पुट कर देता, कहां है मेरा के स्क्वायर, ये है कितना, two x square, two x square में एक्स स्क्वायर गया, क्या आ गया एक्स स्क्वायर, तो यहां से y इक्वल टू एक्स आ गया। तो ये और सिंपल मेथड है, इसमें तो फिर भी ज्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ रही है। तो आप कहोगे सर हमें पता कैसे चलेगा, हम कैसे करें, किसी से भी कर लो, आप चाहो तो इधर पुट कर लो या ऐसे कर लो। इसलिए मैंने बोला था एक्स वाला रिजल्ट और के वाला रिजल्ट दोनों मायने में लेके रखो, कभी भी किसी की भी जरूरत पड़ती है। एक और आपको रामबाण बता देता हूं कि अगर किसी क्वेश्चन में तुमसे लेंथ ही पूछी है कि भाई लेंथ बताओ एक्स कितना है वाई कितना है, तब तो तुम्हें एक्स और वाई निकालना पड़ेगा। अगर किसी क्वेश्चन में लेंथ नहीं पूछी है, तुम्हें एक रिलेशन बताना है एक्स और वाई में, हाइट और रेडियस में, तो तुम के को सब्स्टिट्यूट करना। किसको सब्स्टिट्यूट करना, के को। क्यों, इसमें भी तो कहीं ना कहीं हमें एक्स बराबर वाई बताना है, इसका मतलब एक्स और वाई में एक रिलेशन बताना है, तो मैंने के को पुट कर दिया तो मेरी कैलकुलेशन आसान है। और अभी ये चीजें, अब आपको लगेगा सर एक क्वेश्चन में इतनी सारी चीजें सीख ली, देखो ऐसा है, अब जितने क्वेश्चंस होंगे ना सेम फॉर्मेट चलेगा, और जो मैंने बातें इस वीडियो, इस वाले क्वेश्चन में बोली हैं वो रिपीट होंगी, आपको रट जाएँगे। मतलब ये 19 का जितने क्वेश्चन है एक जैसे होंगे तो आपको रट जाएगा ये प्रोसेस। मान लो, मान लेते हैं इसमें थोड़ी अभी कुछ चीजें कंफ्यूज कर रही होंगी, लेकिन जब आप दूसरा क्वेश्चन देखोगे कहोगे अरे ये तो फिर से वही आ गया, फिर देखोगे फिर से वही आ गया, मजा आ जाएगा करते टाइम। ठीक है, तो आपने कुछ, मैं कंक्लूजन कर दूं एक बार कि क्या क्या बताया मैंने। एक तो जिसको मैक्सिमम करना उसमें एक वेरिएबल होना चाहिए, अगर कभी स्क्वायर रूट आ जाए तो स्क्वायर बोथ साइड कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स और के दोनों निकाल के रखो, ठीक है, डबल डेरिवेटिव कर लो, वहां भी देख लो कि एक्स को पुट करना सही है के को, जिसको रखना रख लो। अगर तुम्हें किसी क्वेश्चन में दो चीजों में रिलेशन निकालना है, दो वेरिएबल में रिलेशन निकालना है, तो के को सब्स्टिट्यूट करके डायरेक्ट आंसर आ जाता है। ठीक है, एक चीज है। और दूसरा, जो चीज गिवन होगी इसको तुम्हें के मानना है, क्या मानना है, के। ठीक है, इतनी सारी चीजें बस आपको ध्यान रखना है। अब हम लोग।